Hello friends, welcome back to my channel Reet Designs. तो आज हम बनाएंगे ब्यूटीफुल स्लीव डिजाइन जिसे हम Dori Loops के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम अपना डिजाइन बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने इस तरीके से स्लीव कट करके रख ली है। मैंने क्वार्टर स्लीव कट की है, यानी कि सत्रह इंच की स्लीव कट की है। तो अब हमें इस पे आगे कट देना है। तो जो कट है वो हम लगभग सात इंच का देंगे, नीचे से सात इंच। मैंने इसमें फोल्डिंग का मार्जिन नहीं लिया है क्योंकि जो एक्स्ट्रा कपड़ा इसमें लगेगा उसके साथ इसकी फोल्डिंग होगी। तो ऐसे ऊपर से सात, नीचे से सात इंच हम इस, इस तरीके से मार्क कर लेते हैं। तो ऐसे जो सात इंच है ना, बिल्कुल साथ साथ हमने इसके लेके आना है कट, और नीचे से आते आते इसको ऐसे गोलाई दे देंगे हम ऐसे। तो ये देखिए, मैंने जो सात इंच से पहले बिल्कुल साथ साथ ही कट दिया है बारीक सा, उसके बाद नीचे से इसको राउंड शेप दे दी है। तो अब हम इसको कट कर देते हैं। तो ये देखिए, हमने अपनी मार्किंग के साथ साथ इसको कट कर लिया है। तो ये जो कट है हमारा इस तरीके से आ जाएगा राउंड शेप में स्लीव पे। तो बिल्कुल कट के साथ साथ हमें लूप्स को स्टिच करना है। तो चलिए अब हम लूप स्टिच कर लेते हैं। वैसे मैंने डोरी बना के पहले से ही रखी है और मैंने सेम कलर की डोरी पलटी है। आप चाहो तो यहाँ पे कंट्रास्टेड डोरी भी यूज कर सकते हो। तो अब हम इससे छोटे छोटे लूप्स कट कर लेते हैं। तो लगभग ढाई इंच के हम लूप कट करेंगे इस तरीके से। तो अब हम जो लूप है वो यहाँ से शुरू करेंगे, नीचे वाली साइड से। तो यहाँ तक तो हमारी मार्किंग है, फिटिंग की सिलाई लग जानी है, इसके ऊपर से शुरू करेंगे। तो ये स्लीव की सीधी साइड है, यहाँ से हमने लूप को इस तरीके से, यहाँ से जितना भी आपको दिखाना है उसके अकॉर्डिंग लूप बनाते हुए ऐसे आप स्टिच करें सीधी साइड पे। तो अगले लूप में हमें एक इंच का गैप देना है कम से कम। आप यहाँ पे लूप में अपने अकॉर्डिंग गैप दे सकते हैं, मैं एक इंच का गैप दे रही हूँ। तो ये देखिए, हमने यहाँ तक लूप स्टिच कर लिए हैं। हमने कट से दो या ढाई इंच नीचे तक ही लूप स्टिच करने हैं। यहाँ पे इधर वाली साइड पे अब हम लूप स्टिच करेंगे। तो ये देखिए, इधर वाली साइड में भी मैंने यहाँ तक लूप स्टिच कर लिए हैं। अब हमने यहाँ पे एक बड़ा लूप स्टिच करना है, इससे थोड़ा बड़ा होना चाहिए आपका ये लूप। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ उसको स्टिच करने के बाद ये कैसे आएगा।
तो ये देखिए लूप हमारे स्टिच हो चुके हैं। अब हमने इसको पलटने के लिए यहाँ पे एक और एक पट्टी कट की है और इस और एक पट्टी पे मैंने इसको एक साइड से फोल्ड करके यहाँ पे एक सिलाई भी लगा ली है, ये देखिए। तो चलिए अब हम इससे इसको पलटते हैं। तो इस पट्टी को ऐसे करके रखेंगे हम, ये जो फोल्ड किया है ना ये नीचे वाली साइड पे आना चाहिए ऐसे करके, और स्लीव को इसके ऊपर ऐसे उल्टा करके रखेंगे यहाँ से ऐसे किनारी से। जो सिलाई से हमने लूप स्टिच किए हैं ना उसी सिलाई के ऊपर ही एक सिलाई चला देंगे और ये पट्टी को स्टिच करते जाएंगे स्लीव के साथ साथ। तो ऐसे एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम यहाँ से कट कर देंगे और यहाँ पे हमें छोटे छोटे कट्स लगा लेने हैं ऐसे। इससे क्या होगा, फिनिशिंग अच्छी आएगी पलटने के बाद। तो ये देखिए कट हमारे लग चुके हैं। अब हमने क्या करना है, ये पट्टी को इस तरीके से अंदर की तरफ हम फोल्ड करते हुए यहाँ पे रफ स्टिच कर देंगे तुरपाई के लिए, और ये पलट के हमारी ये लूप इस तरीके से आगे से आ जाएगी फिनिशिंग के साथ। तो चलिए पहले एक रफ स्टिच कर लेते हैं इसको। तो ये देखिए मैंने इस पे जो रफ स्टिच की थी मैंने इसको तुरपाई भी कर दिया पीछे से, और ये पीछे से ऐसे आ गई है। तो ऐसे हमारी ये लूप्स भी स्टिच हो गई है। और अब मैंने ये जो बड़ा लूप लगाया था मैंने यहाँ पे बटन लगाना है ये। तो चलिए अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। तो ये देखिए फिटिंग की सिलाई लग चुकी है। तो पहनने के बाद ये ऐसे आ जाएगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो और डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.